देहरादून में हरे भरे सौ से ज्यादा पेड़ काट दिए गए, लेकिन वन विभाग को इसका पता तक नहीं चला। डीएफओ का कहना है कि उन्हें इस बारे में कोई जानकारी ही नहीं है। पेड़ को काटकर यहाँ प्लाट बेचे जा रहे हैं। नेहरू ग्राम नत्थनपुर रोड चर्च के पास एक दो दस नहीं बल्कि सौ से ज्यादा पेड़ों पर आरी चल गई और वन विभाग को इसका पता तक नहीं चल पाया। डीएफओ वैभव का कहना है कि ये मेरी जानकारी में नहीं है। ऐसे में सवाल उठता है तो फिर किसके इशारे पर सैकड़ों पेड़ को काटकर खत्म कर दिया गया? पेड़ काटने के बाद जेसीबी चलाकर जमीन को प्लेन करके प्लाटिंग की जा रही थी। बताया जा रहा है कि ये पूरा खेल वन अमले और प्रशासन की मिलीभगत से हुआ है। एक तरफ कई साल पुराने खोखले और सड़े गले पेड़ खड़े हैं, जिससे जान माल का खतरा बना हुआ है। वहां के भी पेड़ काटने की अनुमति वन विभाग नहीं देता और एक साथ इतने पेड़ काट दिए जाएं और संबंधित विभाग को पता भी न चले, बहुत चौंकाने वाला है।
वो खबरें जो आपके काम की है।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज़।